अब हम आते हैं कि ये उपचार क्या है और इसे कैसे करना चाहिए। उपचारों के लिए मैंने कुछ मेटल्स के कंपोजिशंस बनाए हैं, जिन्हें मैंने कहा देवता। देवता जो आपके अंदर से आने वाली भावना, उसके आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे अलग अलग डिजाइन्स हैं। बनाना भी बहुत सिंपल है, चार लेयर्स हैं ना, जो भी देवता हम हाथ पे पकड़ते हैं उसके पहले चार बिंदु भूधर, आर्यमा, विवासवान या मित्र के होंगे। उसके बाद के दो बिंदु उसके आगे की एनर्जी के होंगे। कौन सी एनर्जी? अगर आपने भल्लाहट पकड़ा तो दो बिंदु ब्रास के होंगे और उसके आगे के दो बिंदु डोर बैलेंसर के होंगे। कई बार आगे वाले दो की जगह एक बिंदु भी हो सकता है, वो उसका डोर बैलेंसर है। जैसे ही देवताओं के ऊपर उनका भोजन आ जाता है, जैसे कोई देवता येलो कलर का है तो उनका भोजन ब्रास हो गया, कोई अर्थ एलिमेंट का सामान हो गया, या कुछ भी ऐसी चीज जो अर्थ को रिप्रेजेंट करती है वो आ जाती है, तो देवता की वर्किंग प्रॉपर हो जाती है। ये तो हमने अभी तक समझा, जो आप लोगों ने बैलेंस भी किया उससे भी आपने इस इंफॉर्मेशन को निकाला। पर कई बार जो भावनाएं हैं उनमें विकार आ जाता है। जैसे रजस वाले की भावना है कुछ एक्शन में रहना, कुछ नया करना, हर समय किसी न किसी कार्य को करते रहना। सतव वाले की भावना है कुछ पढ़ते रहना, कुछ ना कुछ नई इंफॉर्मेशन को प्राप्त करना। और तमस वाले की भावना है कि व्यापार करना, अच्छे से अच्छा व्यापार, लोगों को जोड़ना। अब जब इनमें विकार आ जाता है तो उसके उपचार के लिए कुछ और एडवांस टेक्निक को बना दिया है। उपयोग करने का तरीका भी बहुत आसान है। जिस देवता का जो कलर है उसके साथ इसको उपयोग कर सकते हैं। जैसे कुछ देवता लाल कलर के हैं तो रजस वाली भावना का डिप लगाया जा सकता है। कुछ देवता नीले कलर के हैं तो तमस वाली भावना का डिप लगाया जा सकता है। ऐसे ही चीजों को और आगे आप बढ़ा सकते हैं। रजस के अंदर कॉपर का सबसे ज्यादा उपयोग हुआ है, सतव के अंदर ब्रास का सबसे ज्यादा उपयोग हुआ है और तमस के अंदर एल्यूमिनियम का सबसे ज्यादा उपयोग हुआ है। अब कहाँ पे क्या यूज करना है, अब तक आपको समझ में आया कि 45 शक्तियों के चार प्रकार के अलग-अलग कलर्स हैं। न्यूट्रल एनर्जी के ऊपर व्हाइट कलर का उपयोग ही करना है तो दीवार पे व्हाइट वॉश करा दिया। आगे जो देवता हमें काम के हैं, जिस देवता का जो कीवर्ड है वो हमें काम का है, तो उसके बैलेंस के रूप में हम उसके रजस, सतव या तमस के डिप्स लगा सकते हैं। और इसके बाद एक नेक्स्ट लेवल की बात आती है, वो आती है स्प्रिंग्स के ऊपर। ये जो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज के स्प्रिंग्स हैं, इसमें भी होता बहुत आसान है। हमें किसी देवता की एनर्जी को बढ़ाना है तो हम उसका पेरेंटल एलिमेंट लगा देंगे। किसी देवता की एनर्जी को कम करना है तो उसके आगे का एलिमेंट लगा देंगे। और किसी देवता की एनर्जी को सिर्फ स्टैब्लिश करना है तो उसकी ही एलिमेंट को लगाया जाता है। इन 45 शक्तियों में केवल तीन शक्तियां ऐसी हैं जो क्लॉकवाइज होती हैं, बाकी सारी शक्तियां एंटी क्लॉकवाइज होती है। स्प्रिंग्स का देखिए सबसे ज़्यादा मेजर उपयोग आता है जब सीढ़ियां क्लॉकवाइज बनी हैं और देवता एंटी क्लॉकवाइज होगा या देवता उन तीन देवताओं को छोड़ के बाकी देवताओं में कोई देवता होगा, तब हम क्या करेंगे, जहां से सीढ़ियां चालू हो रही है वहां पर हम एंटी क्लॉकवाइज स्प्रिंग डाल देंगे। तो क्लॉकवाइज सीढ़ी का जो इफेक्ट है वो एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा। मेटल का जो उपयोग करेंगे वो करेंगे उसके खुद के एलिमेंट का। रजस वाला है, दो अलग-अलग स्प्रिंग्स अभी अवेलेबल है हमारे पास। एक है जो लोहे पे लाल कलर करके बनाया है, दूसरा है जो खुद उसी एलिमेंट से बनाया है। जैसे लाल कलर का एलिमेंट जो है कॉपर है तो कॉपर से बनाया है। व्हाइट कलर के जितने देवता हैं वो देवताओं पे व्हाइट कलर के स्प्रिंग्स, क्योंकि लोहा ही होता है व्हाइट मतलब आयरन, तो व्हाइट कलर के एक ही स्प्रिंग अवेलेबल है जो आप डाल सकते हैं। वो लोहे के हैं और साथ ही साथ उसके ऊपर व्हाइट कलर की कोटिंग हुई है। तो ज़्यादा अच्छा जो काम करता है वो करता है उस एलिमेंट का स्प्रिंग जो कि नॉन कोटेड है, उसी एलिमेंट से बना हुआ है। थोड़े से अच्छे रिजल्ट्स के लिए इसे उपयोग करना मैं ज़्यादा सजेस्ट करता हूँ। चीज़ें कैसे समझनी है, चीज़ें हम ऐसे समझ सकते हैं। अभी कुछ वीडियोस आपने देखे जिसमें मैंने सर्टन कॉम्बिनेशंस को सर्टन एक्टिविटीज़ के साथ मर्ज किया। जैसे व्यापार बढ़ाना है तो कुछ सर्टन देवताओं की आवश्यकता पड़ेगी, शादी करानी है तो कुछ सर्टन देवताओं की आवश्यकता पड़ेगी, कोई घर है उसको सेल करना है तो सर्टन देवताओं की आवश्यकता पड़ेगी। तो उन्हीं देवताओं पे हम काम करके रिजल्ट्स ले सकते हैं।
और इसी के बारे में और ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो 13 दिसंबर को एक ऑनलाइन कोर्स हो रहा है, उसमें इन्हीं 45 शक्तियों के और कॉम्बिनेशंस को समझना हो तो ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को फॉलो कर लीजिए या ऑफिस में इस नंबर पे कॉल करके आप अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।